हैलो बच्चों, मैं हूँ आपकी हिंदी टीचर Anju Madam. हम लोग अभी रसखान के सवैये को पढ़ रहे हैं। रसखान के सवैये के अंतर्गत हम लोगों ने दो सवैया को पढ़ चुका है। पहला मानुस हो तो वही रसखानी और दूसरा वाह लखुटी अरु कामरिया पर। आज हम लोग रसखान जी के तीसरे सवैये को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं सवैया को पढ़कर आप लोगों को सुनाऊंगी, फिर कठिन शब्दों के अर्थ को बतलाऊंगी और उसके बाद जो है प्रत्येक पंक्ति के अर्थ सहित व्याख्या प्रस्तुत की जाएगी। तो आप इस वीडियो को खूब ध्यान से सुनें और समझें, क्योंकि यह सवैया जो है यह साधारण हिंदी यानी खड़ी बोली में नहीं है, यह है ब्रजभाषा में। तो ब्रजभाषा को समझने के लिए आपको थोड़ा ध्यान से इसे सुनना होगा, क्योंकि ब्रजभाषा तो हमारी मातृभाषा नहीं है, तो इसलिए क्या होती है, हमें थोड़ी दिक्कत होती है। अगर हम इनके शब्दों के अर्थ को नहीं अच्छी तरह से सुनेंगे, समझेंगे, तो हम इस सवैये को भी अच्छी तरह से नहीं समझ पाएंगे। तो आरंभ करती हूँ आज का यह सवैया जो इस प्रकार से है। देखिए, सेष गणेश महेश दिनेश सुरेश हूँ जाहि निरंतर गावे, जाहि अनादि अनंत अखंड अछेद अभेद सुवेद बतावे। नारद से सुख व्यास रटे पचिहारे तऊ पुनि पार न पावे, ताहि अहिर की छो हरिया छछिया भरी छाछ पे नाच नचावे। देखिए यहाँ पर जो शब्द है ना, ये नारद शब्द है, परंतु किताब में क्या हो गया, ये प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है। यहाँ पर सही शब्द क्या होगा, नारद होगा। इसे आप ठीक कर लें, ठीक है। तो यहाँ क्या होगा, नारद से सुख व्यास रटे। यहाँ पर क्या हो गया, छपने में र हो गया है पहले, द हो गया है बाद में, तो ये गलत हो गया शब्द। तो इसे आप ठीक कर लें, सभी बच्चे ठीक कर लें अपने किताब में, ठीक करके लिख लें। अब चलिए इसके कठिन शब्दों के अर्थ के तरफ। देखिए, पहला शब्द जो है वह क्या है, शेषनाग है। पहला शब्द है शेष यानी शेषनाग। गणेश विनायक यानी गणेश जी को ही कहते हैं विनायक। महेश यानी शंकर। दिनेश सूर्य को। सुरेश हूँ मतलब इंद्र। इंद्र का एक और नाम आया है ना, पुरंदर। पहले सवैये में मानुष हो तो वही रसखानी में इंद्र का एक और नाम आया है पुरंदर, इसे याद रखिएगा आप। जाही यानी जिसका, निरंतर हमेशा, गावे का अर्थ होता है गाना, गुणगान करना।
दूसरे जाही का अर्थ है जिसको अनादि यानी जिसका आदि ना हो, यानी आदि का अर्थ क्या होता है? आरंभ। अनंत जिसका अंत ना हो, जिसका अंत ना हो। अखंड यानी जिसको खंड ना कर सकें, टुकड़ा ना कर सकें। और छेद यानी जिसका छेद ना हो, यानी छेद का अर्थ क्या है? छिद्र। अभेद यानी जिसका भेद ना हो, यानी भेद मतलब अंतर। सुवेद, सुवेद कहा गया सुंदर, सु मतलब सुंदर, श्रेष्ठ। वेद तो आप जानते हैं, वेद क्या है? एक हमारा प्राचीन ग्रंथ है ना, वेद सबसे प्राचीन ग्रंथ। बतावे माने बतलाना। नारद, नारद मुनि को कहा गया है जो विष्णु भक्त के रूप से जाने जाते हैं। सुख यानी सुखदेव, व्यास यानी वेद व्यास। रटे माने रटना, नाम निरंतर लेना। पची हारे माने हार मान, हार जाना। तऊ, तऊ मने फिर भी। पावे मतलब पाना। ताही मने उसे। अहीर मने ग्वाला। छोहरिया मने बेटियां। अब एक बार और देखिए अर्थ को फिर से। पहला शब्द है शेष यानी शेषनाग को कहा गया है। गणेश विनायक को, महेश शंकर, दिनेश सूर्य, सुरेशहु इंद्र को, जाही यानी जिसका, निरंतर मने हमेशा, गावे गुणगान, जाही मने जिसको, अनादि यानी जिसका आदि ना हो यानी आरंभ ना हो, अनंत जिसका अंत ना हो, अखंड जिसका खंड या टुकड़ा ना हो, अच्छेद जिसका छेद ना हो, और छेद मतलब छिद्र होता है, अभेद जिसका भेद यानी अंतर ना हो, सुवेद सुंदर या श्रेष्ठ वेद, बतावे मतलब बतलाना, नारद मने नारद मुनि, सुख कहा गया सुखदेव, व्यास वेद व्यास को कहा गया है, रटे मने नाम निरंतर लेना, पची हारे मने हार जाना, तऊ मतलब फिर भी, पावे मतलब पाना, ताही मने उसे, अहीर मतलब, अहीर मतलब ग्वाला, छोहरिया कहा गया है बेटियां, छोहरिया मतलब बेटियां। अब चलिए पंक्ति के अर्थ की तरफ।
देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया है कि रसखान जी कृष्ण भक्त कवि हैं। कृष्ण के प्रति उनमें अगाध प्रेम है, अटूट भक्ति है। वे कृष्ण के हर वस्तु से प्रेम करते हैं। उन्हें कृष्ण का सानिध्य कृष्ण के वस्तु को प्राप्त करने से ही है। वे कृष्ण के किसी भी वस्तु के करीब रहकर ही वे कृष्ण के सानिध्य को प्राप्त करना चाहते हैं। यहाँ पर ऐसे ही श्री कृष्ण भगवान की महिमा का गुणगान उन्होंने किया है कि श्री कृष्ण भगवान जो हैं सहज सरल भक्ति के कारण किसी के भी अधीन हो जाते हैं। अगर कोई उसके प्रति सहज सरल भक्ति करे तो श्री कृष्ण जो है उसके अधीन हो जाते हैं। तो उन्होंने बतलाया है सवैये के प्रथम पंक्ति में ही क्या कि सेष गणेश महेश दिने सुरेश हूँ जाहि निरंतर गावे, यानी जिसका निरंतर गावे गुणगान करते हैं, जिसका मतलब श्री कृष्ण का, जाहि मतलब श्री कृष्ण, जिसका निरंतर माने हमेशा, गावे माने गुणगान करना, कौन करता है? शेष मतलब शेषनाग, गणेश यानी गणेश भगवान, महेश यानी शंकर भगवान, दिनेश यानी सूर्यदेव, सुरेश हूँ यानी इंद्र। यानी इतने बड़े बड़े देवता जिसका निरंतर गुणगान कर रहे हैं। और क्या है? जाहि अनादि अनंत अखंड अछेद अभेद सुवेद बतावे। और जिसको यहाँ जाहि का अर्थ है क्या? जिसको बताया गया है क्या? अनादि जिसका आरंभ नहीं है, अनंत जिसका अंत नहीं है, अखंड जिसको हम लोग टुकड़े में बांट नहीं सकते हैं, अच्छेद जिसमें छिद्र न कर सकें, अभेद जिसमें हम अंतर नहीं कर सकते, भेद नहीं कर सकते, सुवेद बतावे। ऐसा कौन बखान करता है? वेद करता है। श्रेष्ठ वेद जो है, जिस भगवान का इतना बखान करता है वही भगवान तो श्री कृष्ण भगवान है जो सर्वश्रेष्ठ हैं। नारद से सुख व्यास रटे, इतना ही नहीं, नारद मुनि से लेकर सुखदेव मुनि, वेद व्यास मुनि निरंतर जिसका नाम ले रहे हैं, रट रहे हैं। पची हारे, इतना नाम लेने का वे हार गए हैं। तऊ मने फिर भी पुनि पार ना पावे, फिर भी वे उसे पार नहीं सके, मने पा नहीं सके, उसे जान नहीं सके। जिस ईश्वर को इतने बड़े बड़े देवता जिसका नाम निरंतर गा रहे हैं, गुणगान कर रहे हैं, बड़े बड़े ऋषि मुनि जिसका नाम ले रहे हैं, परंतु अभी तक उन्होंने इस भगवान को यानी श्री कृष्ण को पाया नहीं है। ऐसे भगवान के बारे में रसखान जी कहते हैं, ताही अहीर की छोहरियाँ, ऐसे भगवान को अहीर की छोहरियाँ यानी ग्वालों की बेटियाँ छछियाँ भरी छाछ पे नाच नचावे। छछियाँ भरी मने थोड़े सा, छछिया का अर्थ होता है थोड़े सा। छाछ हम लोग कह सकते हैं दही या मक्खन, कुछ भी कह सकते हैं। थोड़े से छाछ के लिए, छाछ का छाछ भी हो सकता है, छाछ भी दही से ही बनता है। हम्म, तो थोड़े से छाछ के लिए क्या करती हैं अहीर की बेटियां नाच नचाती हैं। यानी भगवान श्री कृष्ण तो श्रेष्ठ हैं, लेकिन वे क्या हैं, भक्तों की सरलता और सहजता के कारण उनके अधीन हैं। यहाँ पर अहीर की बेटियों यानी ग्वालों की बेटियों की भक्ति को रसखान जी ने सहज और सरल बताया, जिसने कोई तपस्या नहीं की, लेकिन उसके मन में चूंकि सहजता की भावना है, सरलता की भावना है, तो भगवान जो है उसके वश में हो जाते हैं। तो हमारे श्री कृष्ण भगवान ऐसे ही हैं। उनका नाम बड़े बड़े मुनि तपस्या कर रहे हैं, रात दिन रट रहे हैं, लेकिन फिर भी उन्हें कोई पा नहीं सका। लेकिन उसी भगवान को अहीर की बेटियां यानी गोपियों ने बड़ी सहजता से प्राप्त कर लिया, गोकुलवासियों ने बड़ी सहजता से प्राप्त कर लिया, क्योंकि उनके मन में श्री कृष्ण के प्रति सहज भक्ति है और ईश्वर जो है सहजता के ही वश में होते हैं। तो प्रस्तुत सवैये में रसखान जी ने श्री कृष्ण की महिमा का गुणगान किया है कि श्री कृष्ण भगवान जो हैं संसार में सर्वश्रेष्ठ हैं और ऐसे सर्वश्रेष्ठ भगवान जो है गोकुलवासियों के वश में हैं। क्यों वश में हैं? क्योंकि उनके मन में श्री कृष्ण के प्रति सहज सरल भक्ति है। तो ईश्वर क्या देखते हैं? हृदय देखते हैं, भक्त का सहज हृदय देखते हैं और भक्तों के सहज हृदय की सरलता के कारण ही भगवान जो हैं भक्त के करीब पहुंच जाते हैं। तो ये था इस सवैये का अर्थ। उम्मीद करती हूँ यह सवैया का अर्थ आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। जो बच्चे नए हैं वे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और हमारे परिवार का सदस्य बने। और जिन बच्चों ने रसखान के सवैये के प्रथम और द्वितीय सवैया यानी मानुस हो तो वही रसखानी और वाह लखुटी अरु कामरिया पर इस इस सवैये के अर्थ को नहीं जाना है, नहीं समझा है या इससे संबंधित वीडियो को नहीं देखा है तो वे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, क्योंकि वहां पर इस वीडियो का लिंक दिया हुआ है। आप उसे लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सबों के साथ है। धन्यवाद।